जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटने के बाद से ही आतंकवादी लगातार भारत में घुसपैठ करने की कोशिश कर रहे हैं और इसमें पाकिस्तान पूरी तरह से इस कोशिश में जुटा है कि किसी तरीके से आतंकवादी भारत में घुसे और किसी बड़ी घटना को अंजाम दे। कश्मीर की तरफ या पाकिस्तान border से ये खतरा तो है ही, लेकिन भारत नेपाल सीमा पर भी ये खतरा मंडरा रहा है। और जिस तरह की खबरें आ रही हैं नेपाल से कि वहाँ कुछ आतंकवादी, जो पाकिस्तानी आतंकवादी हैं, वो border के जरिए, भारत नेपाल border के जरिए भारत में प्रवेश करने की कोशिश में जुटे हुए हैं। कुछ जानकारियां भी मिल रही हैं, कुछ सबूत भी मिले हैं। हमारे साथ कमांडेंट प्रियावत शर्मा, जो कि 47 बटालियन एसएसबी के हैं और raxaul में तैनात हैं, उनसे बात करते हैं। क्या जानकारी मिली है सर कि जो पाकिस्तान से कुछ लोग यहाँ डेरा डाले हुए हैं और इस फिराक में है कि यहाँ घुसपैठ करके कुछ बड़ी घटना को अंजाम दिया जाए, क्योंकि त्योहारों का मौसम आने वाला है।
ऐसी सूचनाएं आती रही हैं और अभी भी एक सूचना आई थी कि इस तरह के कुछ लोग पार नेपाल में अपना घूम रहे हैं। जो सिस्टर एजेंसीज है हमारी, उनके साथ भी बातचीत करके इसको इनपुट को शेयर किया गया था और अपनी सीमा चौकियां भी है हमारी, जिनको हमने सतर्क कर दिया था। और ऐसा प्रयास है कि हर एक व्यक्ति जो नेपाल से भारत में प्रवेश कर रहा है उसकी जांच पड़ताल करके ही प्रवेश कराई जाए, जिसके लिए हमने अपना एक्सरे बैगेज मशीन, अपने व्यक्तिगत तौर पे जितने हमारे नाका पेट्रोलिंग पॉइंट्स हैं उनको भी सतर्क किया हुआ है और चेकिंग पॉइंट्स को भी, और border out checking check post हैं उनको भी अलर्ट किया हुआ है और नज़र बनाए रखे हुए हैं और नेपाल पुलिस के साथ भी संपर्क साधा हुआ है। और कोशिश यही है कि जो भी आए उसका चेकिंग के साथ आए और इस तरह के लोगों का हमने डाटा शेयरिंग की हुई है चौकियों पे ताकि इन ये लोग यहाँ ना घुसने पाए।
कुछ सात लोगों का जो पासपोर्ट और उनका फोटोग्राफ वगैरह जो वायरल हुआ है, जो सोशल मीडिया में भी चल रहा है, उसके बारे में क्या तहकीकात है? वो लोग कौन?
वो हमारे पास भी गुप्त सूचनाएं आई थी, हमने भी हायर हेडक्वार्टर से शेयर किया है, अलर्टनेस रखा हुआ है। और मीडिया में भी आने के कारण नेपाल पे, नेपाल सरकार पे भी प्रेशर आ रहा है जिसके इन लोगों को वापस भेजा जा सके।
तो ये लोग कौन थे, क्या थे, इसके बारे में कुछ जानकारी?
ये लोग कुछ धार्मिक प्रचार के लिए आ रखे थे, लेकिन उसमें शक ही है, पाकिस्तानी नागरिक ही थे, पासपोर्ट भी आउट हो चुके, तो इस पे इसलिए ये शक था कि कुछ इन लोगों में ऐसे एलिमेंट भी हैं जो कल यहाँ पे भारत में समस्या पैदा कर सकते हैं।
पाकिस्तानी नागरिक। तो यहाँ कई तरह से बड़ा हाई अलर्ट है और भारत नेपाल सीमा पर खासतौर पर यहाँ पर जो इंडियन ऑयल और तमाम जो प्रतिष्ठान है उस पर भी खतरा बताया जा रहा है।
हाँ, इम्पोर्टेंट वाइटल इंस्टॉलेशंस जो हैं उन पे भी खतरा है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन पे भी हम लोगों ने निगाह रखी हुई है, क्योंकि वही है, वो रेलवे स्टेशन raxaul यहाँ की दो मेजर वाइटल इंस्टॉलेशंस है और उनके साथ भी संपर्क में हम लोग जांच किया है, उनके यहाँ भी जाके हम लोगों ने कि किस प्रकार से उसको सिक्योर किया जाए।
तो ये धर्म प्रचार के नाम पर ये लोग इस तरह आ, मतलब घुसपैठ करने की कोशिश में आपको क्या लगता है इसमें?
हाँ, इसी तरह की खबर थी कि कुछ तबलीग से रिलेटेड ही हैं, इस तरह के लोग हैं, उसी की आड़ में अपना हो सकता है कि कोई एंटी नेशनल एक्टिविटीज चल रही हो हमारे।
और भी लोग हो सकते हैं, अभी तो सात के आउट हुए हैं, हो सकता है और लोग।
हाँ, और लोगों का भी आने से को पॉसिबिलिटी को रूल आउट नहीं किया जा सकता।
Thank you sir.
धन्यवाद।
तो ये थे एसएसबी के कमांडेंट जो कि बता रहे थे कि भारत नेपाल सीमा पर क्या स्थिति है और किस तरह से संदिग्ध जो धर्म प्रचार के नाम पर पाकिस्तानी नागरिक, हालांकि उनको बताया जा रहा है कि आर्मी ट्रेंड भी हैं, ऐसी सूचनाएं भी मिल रही हैं। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो हाई अलर्ट है ये सीमा और एसएसबी तैनात है। हर आने जाने वालों पर कड़ी निगाह रखी जा रही है ताकि कोई भी संदिग्ध व्यक्ति इस रास्ते से भारत में प्रवेश न कर सके। कैमरामैन दीपक कुमार और गणेश शंकर के साथ सुजीत कुमार झा, raxaul.